हेलो दोस्तों, Raj Halwai recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएँगे छोटे छोटे रसगुल्ले। तो छोटे छोटे रसगुल्ले या इसे रसभरी भी कहते हैं, कहीं कहीं रसभरी कहते हैं। तो आज हम रसभरी बना के दिखाएँगे, आप भी अपने घर में इस तरह बना सकते हो। उसके लिए हमने 700 एम एल दूध लिया है। ये पतीले हमें हमारा 700 एम एल दूध है, इसको हम गर्म करेंगे। पहले से उबला हुआ है लेकिन हमको दोबारा उबालना पड़ेगा, क्योंकि जब मलाई आ जाती है तो मलाई को हमें उसके बीच में घोलना पड़ता है, इसलिए हमें दोबारा उबालना पड़ता है। तो इसको हमने दोबारा उबाल दिया है, एक गैस ऑन करके हमने दोबारा उबाल दिया है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। उसके बाद में ये देखिए थोड़ा सा हम इसकी गर्म भाप निकाल देते हैं। उसके बाद में इसको पानी में रख के ठंडा करना पड़ेगा। ये बुफेलो मिल्क है, बुफेलो मिल्क हमेशा कोसा गर्म फाड़ा जाता है। जितना गर्म हम दूध पी सकते हैं उतना गर्म फाड़ा जाता है। तो उतना गर्म हमारा ये रह गया। अब इसको पानी में से निकाल लेते हैं। उसके बाद में ये देखिए कप में लिया है, कप में हमने 20 एम एल तक विनेगर ऐड किया है। उसके बाद में एक गिलास पानी का भर लेंगे। ये ढाई सौ एम एल वाला कप है। पानी इसीलिए मिलाते हैं कि मसाले की खटास कम हो जाए। उसके बाद में थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे दूध में, दूध हमारा फट जाता है। जो मसाला बचता है विनेगर वो वापस हम रख लेते हैं, दोबारा बोतल में रख लेते हैं। उसके बाद पाँच पाँच मिनट हम पड़े रहने देते हैं। पड़े रहने के बाद भी ये सेट हो जाता है। उसके बाद में हम छाननी में मलमल का कपड़ा लगाकर इसको छान लेते हैं। हमारा पनीर अच्छी तरह जब छन जाए, पानी इसका निचुड़ जाए, तब हम मैश करेंगे। तो पहले हम ये चारों तरफ से छाननी में पकड़ लेते हैं और अच्छी तरह हाथों से निचोड़ देते हैं। ये पनीर सॉफ्ट बनाना होता है, सॉफ्ट फाड़ना भी पड़ता है। इसमें पनीर में दाने ना पड़े। पनीर में दाने तब पड़ते हैं जब गर्म हमारा दूध ज़्यादा गर्म होता है या हमारे मसाले में पानी ना मिलाइए तब भी दाने पड़ जाते हैं, इसीलिए पानी मिलाया जाता है। उसके बाद में ये निचोड़ते वक्त जो गाढ़ा पानी एंड में गिरता है इसको हम रख लेते हैं। ये, ये हमारा कप में रख लेते हैं। ये हमें पकाने के काम आएगा, झग के लिए काम आएगा। उसके बाद में मैश करके हम तैयार करते हैं। ये हमने प्लेट में ऐड कर दिया। अच्छी तरह हम छेने को मैश करेंगे। ये साढ़े सात सौ एम एल दूध का हमारा छेना तैयार हुआ है। उसके बाद हम अच्छी तरह छेना मैश करके कंप्लीट कर दिए हैं। बिल्कुल ये क्रीम जैसा बना लेना होता है, बहुत सॉफ्ट पनीर होता है ये। अच्छी तरह इसके दाने वगैरह बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब इसको हमने मैश करके अलग रख दिया है। उसके बाद में अब हम बनाते हैं चाशनी। तो गैस ऑन करके हमने कढ़ाई रख के इसमें डेढ़ कप पानी ऐड कर दिया है। उसके बाद में हमने जो है तीन कप इसमें शुगर ऐड किया है। शुगर के आधा हमने पानी ऐड किया है। डेढ़ कप हमारा पानी है और तीन कप हमारा शुगर है।
उसके बाद में इसको हम शुगर को मेल्ट करके और हम चाशनी बना लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पे हमारा चला दिया है। उसके बाद में ये थोड़ी देर बाद उबाला आ जाता है, चाशनी हमारी कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद में अब हम छेने में अपना सोडा, मीठा सोडा लगाएँगे। ये हमारा बिल्कुल चम्मच के बैक साइड में रख के लगाया है, इसलिए बहुत थोड़ा लगता है और उतना ही हमने बेकिंग पाउडर लगा दिया है। थोड़ा थोड़ा हमने बस एक एक चुटकी हमने दोनों लगाया, हाथों की चुटकियों से पकड़ लिए तो उतना लगाया। इसको ग्राम में बताना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि ग्राम में ये बहुत कम होता है, ग्राम में तोलना बहुत मुश्किल काम है सोडा बेकिंग पाउडर, इसलिए चम्मच के बैक साइड रख के हम दिखा के लगाते हैं कि आप समझ जाइए कि कितना लगाया है। उसके बाद में इसमें हमने कॉर्नफ्लोर लगाया है डेढ़ चम्मच। उसके बाद हम सूजी लगाएंगे। सूजी हमने पौना चम्मच लगाया है। तो कॉर्नफ्लोर हमारा ग्राम में बीस बाईस ग्राम है और क्या नाम है, सूजी हमारा सिर्फ पाँच ग्राम है। ये हमने लगाया है। ये किलो छेने में सौ ग्राम कॉर्नफ्लोर लगाते हैं और बीस ग्राम सूजी लगाते हैं। उसी हिसाब से ये हमारा जो छेना है, पनीर है, ये पौने दो सौ ग्राम है। उसी हिसाब से हमने कॉर्नफ्लोर और सूजी लगाया है। उसके बाद में ये मैश करके हमने तैयार कर लिया है अच्छी तरह। अब इसको हम छोटे छोटे टोके करेंगे, छोटे छोटे पीस में तोड़ लेंगे। छोटे रसगुल्ले बनाने के लिए बिल्कुल छोटे छोटे साइज में तोड़ेंगे। ये सिर्फ दो दो ग्राम की गोलियां होती हैं, तो इस तरह के हम दो दो ग्राम के पेड़िया तोड़ लेंगे छोटे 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 रसगुल्ले बनाने के लिए। तो ये देख लीजिए, इस तरह हमने सारा पेड़िया तोड़ लिया है। उसके बाद में इसको हम गोली करके दिखाते हैं। इस तरह हम गोली अच्छी तरह इसकी मैश करके अच्छी तरह करते हैं, राउंड मार के कि अच्छी तरह ये गोल हो जाए और साफ़ सुथरी गोली बन जाए। इस तरह हम ये राउंड मार के गोलियां कर देते हैं। ये पूरी अच्छी तरह मैश करके करना होता है। इस तरह हमने मैश करके और तैयार कर दिया है। उसके बाद में ये देखिए हमारी जो गोलियां हैं बिल्कुल इस तरह मैश करके हम करेंगे। उसके बाद में ये हमने तीन गोलियां आपको दिखा दिया। इस तरह मैश करके हम सारी गोलियां कर लेंगे। उसके बाद में ये चाशनी हमारी उबल रही है। हम सैंपल के लिए दो पीस ऐड कर दिए हैं। सैंपल चेक करेंगे कि हमारे रसगुल्ले बनते कैसे हैं। तो ये अच्छी तरह फूल चुका है, सॉफ्ट भी है। अब हमारे ये रसगुल्ले बिल्कुल सही है। सारी गोलियां हमने करके कंप्लीट और हमने ऐड कर दिया है।
ये हमने छोटे रसगुल्ले की गोलियाँ करके हमने सारा ऐड कर लिया है। पाँच सात मिनट पकने के बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी लगाते हैं क्योंकि चाशनी गाढ़ी हो जाती है। जब चाशनी गाढ़ी हो जाती है तो ये अब्जॉर्ब नहीं करती है। तब अब्जॉर्ब कराने के लिए इसको हम पानी लगाते हैं। जब ये पतली हो जाती है तो इसकी जालियाँ जो होती है बहुत बारीक होती हैं, अंदर के रसगुल्ले की जालियाँ बहुत बारीक होती हैं। जब ये चाशनी पानी लगाने से पतली होती है तब इस जालियों में अब्जॉर्ब करना शुरू कर देती है। पहले तो अब्जॉर्ब कर लेती है, जिसका जितना अब्जॉर्ब करना होता है उसके बाद में ये नहीं अब्जॉर्ब करती है। जब हम पानी लगाते हैं तब ये अब्जॉर्ब करना शुरू करती है। उसके बाद में जो अंदर जालियाँ होती हैं, जालियों के अंदर चाशनी अब्जॉर्ब करती है। इस तरह जो है रसगुल्ले छोटे पकाए जाते हैं, या रसगुल्ले हो या बड़े रसगुल्ले हो, इसी तरह पकाए जाते हैं। जब इसमें पाँच सात मिनट ये पक जाता है तो इसमें चाशनी नहीं अंदर जाती है, तब हम पानी लगाते हैं और पतला करते हैं। उसके बाद में ये देखिए हमने पानी लगा लगा के जब इसकी त्वचा ऊपर की सॉफ्ट हो जाए, बिल्कुल मुलायम हो जाए, तब ये हमारा पक जाता है। पानी लगाना बंद कर देते हैं। उसके बाद में ये हम निकाल लिए अपने बड़े से बाउल में। अब ये पक के बिल्कुल तैयार हो जाता है। अगर ये कच्चा रहता है तो सिकुड़ता है, लेकिन ये कच्चा नहीं है, बिल्कुल अच्छी तरह ये पक के तैयार है। इसको ठंडा हो जाने के बाद में हम ये प्लेट में निकाल ले हैं। इसको कम से कम हमने तीन घंटा छोड़ दिया। ठंडा होने के बाद में तब ये हम प्लेट में निकाल दिए हैं। उसके बाद में इसमें नारियल का बुरादा जो होता है, कोकोनट, वो हमने इसके ऊपर ऐड किया है। इससे ज़्यादा स्वाद बन जाते हैं। उसके बाद में ये आपको निचोड़ के भी दिखाते हैं। ये देखिए कितनी रसा बिल्कुल भरी हुई है अच्छी तरह। ये रस भरी, इसे कहते हैं रस भरी। ये इसको रस भरी इसीलिए कहा जाता है। अच्छी तरह ये रसा भर जाती है। उसके बाद में ये देखिए इसको हम प्लेट में जोड़ देंगे। इस तरह हम छोटे प्लेट में जोड़ के तैयार कर लेंगे अपने छोटे छोटे रसगुल्ले। ये ज़्यादातर स्नैक्स के साथ बनाया जाता है, पार्टियों में स्नैक्स के साथ चलता है। उसके बाद में इसमें टूथपिक के डिक्के लगा के और अच्छी तरह सर्व करते हैं। तो इस तरह हमारे ये छोटे रसगुल्ले बिल्कुल इस तरह छोटे छोटे रसगुल्ले बिल्कुल सॉफ्ट और रस भरी तैयार है। आप भी अपने घर में इस तरह रस भरी अपने घर में बना सकते हैं। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सरल तरीका है, लेकिन पनीर हमेशा सॉफ्ट होना चाहिए। जो पनीर सॉफ्ट नहीं होगा, दाने पड़ जाएंगे तो ये इसकी फुलावट नहीं बनती है। ये फूलते बहुत कम है, फिर कच्चा रह जाते हैं। इसलिए इसको पनीर सॉफ्ट बनाना सबसे ज़रूरी होता है। उसके बाद में आप मसाला लगाकर इसमें सोडा बेकिंग पाउडर, तब इसको आप पकाइए चाशनी में। चाशनी हमारा शुगर का आधा होता है, शुगर का आधा पानी ऐड करके हमें चाशनी बनाना होता है।
उसके बाद हमारे छोटे रसगुल्ले रसभरी कंप्लीट है।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली halwai वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.